गुड बॉर्णिंग बच्चो हम लोग यह वाले कुश्चन कर चुके थे ना बच्चो इससे पहले यहां तक कर चुके थे लास वाला कुश्चन बचा था और हमने बता भी दिया था सिच्चाई के लिए कहां कहां से जल प्राप्त होते हैं यह भी बता दिया था नल कूकों स यह सब दिया था ना बताया था लिखाया था तो लोको अब लास वारा पुर्शन का अंसर क्या है बचो रसाइनी खाद की अपेक्षा जैविक खाद अधिक फाइदे मंद है क्यों यह हमें बताना ओ देखें यह आंसर आपका बिलकुल यहां पर बिलकुल वैसे ही लिखा है हम लोगों को लिखना है जैविक खाद देख रहे हैं बचो जैविक खाद के प्रियोग से मिट्टी उपजाओ होती है वेरी नाइस बहुत अच्छी बात है फसल पर कोई हानिकारक प्रभाव नहीं परता रसाइनिक खादों का प्रियोग करने से शुरुआती साल में उपज जादा होती है परंतु बाद में धीरे धीरे भूमी बंजर होने लगती है मिट्टी अधिक मात्रा में इसका प्रियोग करने से भोजन में जहरिये तत्मों की क्या होती है मात्रा बढ़ जाती है जिससे हमें अनेग बिमारिया हो जाती है पशुओं द्वारा या द्वारा इन खाग परदातों का प्रियोग करने से भी बिमार पढ़ जाते हैं उसकी गुण्वर्ता भी कम हो जाती है। ऐसे में अच्छे स्वास्त के लिए जैविक ख़त ही उत्तम है। हमारी सरकार भी जैविक ख़त बनाने बाँ उसका प्रियोग करने पर जोड दे रही है। है ना बच्चों ये वाला आंसर हैं। ठीक है अब ये वाला एक्ससाइज करते हैं। ये लिख लिजेगा। अब ये एक्ससाइज के खाली जगा भरो। धान की फसल के लिए डैश मिटी अच्छी होती है। कौन सी मिटी अच्छी होती है। दो मठ यहां पे हम लोग भर लें। दो मठ ठीक है। फिर खाद से मिट्टी अधि, डैश हो जाती, क्या हो जाती होगी, उप जाओ. आज कल खेतों को जोतने के लिए, डैश क अप्रिज की टूरी गयाता है, पहले तो बैल और वे हल बगरावनदलने चलता है। अब उप Rick Gavin के देखा होगा। पीछे वह लगा रहता है नुखिले नुखिले से उससे खेत आराम से जुल ऑगय जाता है पिर जारवरों से फसनों की रक्सा करने के लिए डैश का प्रियोक किया जाता है किसका कि का की काटीली ज़ाडियों का न Как जार्वर निगुशते ना कटीली ज़ाडी लगा देंगे तो जानवर दो सकते हैं, कटिली जाड़ गया, कटिली जाड़ गया, अब वर्ट पहली में अधिक से अधिक अनाजो का नाम भून कर उन पर गोला बना है, ऐसे ही बच्चों तुम लोग बनाना बिल्गूल, सेम, पहले ये लिखना, पहले लास्ट वाला कॉशन हमने बताया तुमें, वो लिख लेना, फिर ये लिखिएगा फिलिंदा ब्लैंक्स और फिर ये, अब तो यहां पर उन्होंने गेवू बना कराया ना, तो हम लोग ढूंडे, अब इसमें क्या है, जवार देखो, आरा जवार, जवार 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 होता है ना, वो बट् मतर, मतर, रव, सही बात है, बिल्कुल सही, फिर आजकल सुनते हो ना, रागी का अटा खाना चाहिए, रागी भी एक होता है, फिर ये देखो, यहां प्यार है, चावल, चाव, चावल, ये देखो, इसी के नीचे, राज, मा, मूंग, है ना, मूंग की डाल हम लोग खाते ह मूंग की डाल, मूंग की डाल मूर बिठाते हैं, फिर अरहर, अरहर है ना, अरहर की डाल, ये देखो, ये पूरा आएगा, ऐसी बच्चों बनाईएगा, पूरा ऐसे करके, और इसको जो ये गोले बन रहे हैं कलर, और सबसे लास्ट में क्या हो गई, मूंभली, कितने हो ग हो गए, बच्चों समझ में आ गया है सबको, अब अच्छे से आप अपना, बच्चों बहुत कम बच्चों ने इसमें काम करके दिखाया है, और पहले वाले कोशन आंसर, ये वाले कोशन आंसर तो एक एक दो दो लाइन के थे, लिखवात भी दिये तुम लोगो, तब भी नहीं किया, आज ये काम और ये, बना के कलर करके, जैसे ये है, गेहूं को ऐसे ऐसे करके कलर कर दिया, दूसरे कलर से, है ना, फिर अरहर को दूसरे कलर से कर दिया, जवार को अलग कलर से कर दिया, तो ऐसे करके अच्छे से बनाओगे, ये लेसन खतम हो गया है, देख लो ये लेसन पूरा खतम हो गया ना ये भी ये भी नहीं दिखाया बना के तुम लोग ने ये बताया था ना ये रसाइनिक खाद है और ये जैविक खाद है ये जैविक खाद है ये रसाइनिक खाद है ना ये भी बना कि बनाएगा उसमें ये सब कहां से बेडी है ना ये देखो जल कहां से चुछाही के लिए जल मिलता है तलाब से छील से नदी से कुए से नर्पूप से नहर से प्राप्त करते है ना चुछाही के लिए जल और यहां पर देखो मिठी दीती है अगार हम विवाई इसलिए करा दे रहें सबसे पहले हम उन्हें फसलों में क्या था मिट्टी को बलई मिट्टी चिपनी मिट्टी सिल्ट मिट्टी दोमट मिट्टी ऐसे फिर मौसम के हिसाब से ही फसले बोई जाती थी यह सेकेंड स्ट्रेप क्या था मौसम के हिसाब से ना यहां पहली फसल जुलाई अगस्त में बो जाती ती एपरल में पूई जाती ती और जुलाई वे हिये नाम है खरीफ रभी और ज्याथ ये देपो ये बननाया था स्ब्से दिए सिचाए के लिए अभी अबताया हूं ये रहट और ये हिरणी है ना और ये रहेक ली सु तरह से हैं फोसो schon यह लेसन आपका यह देखो ऐसे सिचाई दो तरीके से उती त्रिप टपक से मतलब धीरे-धीरे पानी धीरे-धीरे टपकता है और सिचाई यह लेसन अंसर भी हो गया और यह नीचे जो है यह पढ़ना तुम लोग क्या है कि क्या क्या पूछा जा रहा है उसको अपने अपने इच्छा से यह करना होंबग आईए करें यह देखना क्या क्या बताया जा रहा है इसको अपने आप पढ़ना ठीक है अब यहां तक आज कर यह लेसन खतम हो गया अब अगली इस टॉर्ण से हम लोग नए लेसन पर चलेंगे ठीक है बच्छो फिर भी कोई चीज समझ में आई तो आप हमसे पू करेंगी तो बताया जाएगा उसी इसाब से आप आईए और अपनी बुक्स वगेरा ले लीजे है ना और अच्छे से पढ़ाई करो सारे बच्चे पढ़ो बच्चो बहुत बच्चे जुड़े हैं और काम कम बच्चे दिखाते हैं सब बच्चे दिखाया करो थांक्यू ब